हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका teams4win के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में देखो बात करने वाले हैं अपना जो आज का मैच है Bangladesh वर्सेस मलेशिया के बीच में रहने वाला है। ठीक है, एशियन गेम्स का ये मैच रहेगा और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक तरीके से do or die समझ लो, क्योंकि जो टीम जीतेगी वो आगे जाएगी और जो टीम हारेगी वो बाहर हो जाएगी। तो बांग्लादेश के पास में अच्छा मौका यहाँ से रहने वाला है, क्योंकि उनके सामने बहुत ज़्यादा एक स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है। बट कौन से प्लेयर्स अच्छे हैं, क्योंकि अपने लिए तो फैंटेसी टीम बनानी है तो मैटर करता है कि भाई अपने लिए प्लेयर कौन से बढ़िया आते हैं निकल कर। टीम चाहे कोई भी जीते बट अपनी टीम सबसे बेहतरीन बननी चाहिए। तो वो कैसे बनेगी और क्या प्लेयर्स के रिकॉर्ड है, कौन से आपके लिए बढ़िया बन सकते हैं, ग्रैंड लीग में किसको CVC करना है, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को आखिर तक देखना, साथ साथ चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि बस एक ही दिन का गैप है। ठीक है, फिर तो वर्ल्ड कप एकदम ज़बरदस्त स्टार्ट होने वाला है। तो सब्सक्राइब करके रखो और Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, साथ साथ फर्स्ट कमेंट में भी है। तो जहाँ से आपको सही लगे बस ज्वाइन ज़रूर कर लेना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो बात करें अपने मैच की, तो भाई यहाँ से 11:30 S match कर लाइन पिंगफेंग कैंपस क्रिकेट फील्ड हंगझोउ में जो मैच यहाँ पर रहने वाला है। अब अगर मैं इस ग्राउंड की बात करूँ तो अभी तक जो एशियन गेम्स यहाँ पर खेले गए हैं, मेंस वाले मैचेस की बात कर रहा हूँ, 11 खेले जा चुके हैं, 7 बैटिंग फर्स्ट ने जीता है, 4 जीते हैं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। अभी नॉर्मली क्या है कि जो टीम स्ट्रॉन्ग है वो विन कर जाती है। आज के लिए भी सेम चीज़ बांग्लादेश के साथ में अप्लाई होती है कि भाई अगर उनको चेज़ करना पड़ा तो भी वो विन कर सकते हैं और अगर बैटिंग फर्स्ट करना पड़ा तो भी वो विन करके जा सकते हैं यहाँ पर। बाकी स्कोर की बात करूँ, या तो स्कोर बहुत ज़्यादा ज़्यादा बना है या स्कोर बहुत कम बना है, या तो 150 से नीचे है या फिर भाई 300 क्रॉस पे कर गया था एक बार तो, और बाकी आपको 200 से ऊपर देखने को मिलते हैं। ठीक है, उसके बाद में आते हैं ज़रा इधर के पिछले 4 मैच के ऊपर। तो देखो जो चीज़ मैंने आपको कही कि भाई जो टीम स्ट्रॉन्ग है वो विन कर गई और जहां दोनों टीम कहीं ना कहीं बराबर आती है वहाँ एक अच्छा मैच देखने को मिला। जैसे 1 अक्टूबर को हुआ था, जापान ने 127 बनाए, हांगकांग ने बना दिए उस मैच में 133, चेस कर दिया था, मतलब उन्होंने 6 विकेट पेस किए थे और 5 विकेट स्पिन किए थे। वहीं पर बाकी जो मैचेस लाइक 3 अक्टूबर को हुआ था, इंडिया ने 202 बनाए, नेपाल 179 पर रुक गई। अब देखो बैटिंग पिच है तो कहीं ना कहीं नेपाल ने भी 179 बना दिए थे, तो आप एक मलेशिया से भी उम्मीद कर सकते हो कि वो भी बांग्लादेश के जो बॉलर्स हैं उनके अगेंस्ट में रन बना सकते हैं, क्योंकि बांग्लादेश के पास में भी कोई बहुत ज़्यादा मेन बॉलर्स नहीं है उनकी टीम में। ठीक है, बाकी पेसर्स के 8 विकेट थे, स्पिन के 5 है। उसके अलावा पाकिस्तान 160 पर एक बार को तो यहाँ पर पाकिस्तान को भी मुश्किलों में डाल दिया था हांगकांग की टीम ने, 4 विकेट पेस के निकले, 15 विकेट थे भाई यहाँ पर स्पिन के। और 2 अक्टूबर को मैच हुआ, मलेशिया ने 268 बना दिए थे थाईलैंड के अगेंस्ट में और थाईलैंड 74 ही बना पाई थी। अब देखो नॉर्मली यहाँ पर क्या होता है ना कि पेसर स्पिनर्स के लिए अच्छी मदद है बॉलर्स को। सबसे बड़ी जो दिक्कत बनती है ना बॉलर्स के लिए वो है इस ग्राउंड की छोटी बाउंड्रीज, वरना बॉलर्स के लिए इनकी जो पिच है उसमें भरपूर मदद है, पेसर्स को भी साथ ही साथ स्पिनर्स भी यहाँ पर कमाल करते हैं। ठीक है, अब आते हैं जरा नेक्स्ट निकल बांग्लादेश की प्लेइंग 11 के ऊपर। देखो बांग्लादेश का जो बैटिंग ऑर्डर है वो ज़्यादा कंफर्म यहाँ पर है नहीं कि भाई कौन ओपन करेगा, कौन या नंबर 3 नंबर 4 पर आने वाला है। तो अभी के लिए बैटिंग ऑर्डर में जो मेरे एक्सपीरियंस है कि भाई ये हो सकता है, बाकी चेंजेस होंगे तो वो आपको जब प्लेइंग 11 आएगी तब बैटिंग ऑर्डर भी आता है तो वो मैं टेलीग्राम पर आपके साथ में शेयर कर दूंगा।
ठीक है। तो वहाँ पर एक्टिव रहना डेडलाइन से पहले जब टॉस वगैरह होता है उन सब चीज़ों के लिए। बाकी अभी के लिए अगर प्लेयर रिकॉर्ड्स की बात करें, जाकिर हसन है, अच्छा प्लेयर है और सभी के जो रिकॉर्ड्स है वो लीस्ट मैचेस के हैं। किसी ने भी अब तक ऐसा नहीं है कि भाई T20 खेला हो, कुछ ही एक दो प्लेयर्स ऐसे हैं जिन्होंने T20 matches जो है इंटरनेशनल खेल रखे हैं, जैसे कि आफिफ हुसैन है, यासिर अली है। बाकी यहाँ से कोई भी ऐसा देखने को नहीं मिलता है, ठीक है, कि भाई जिसने यहाँ से इंटरनेशनल मैचेस बहुत सारे खेले हो, तो सबका जो आप रिसेंट फॉर्म देख रहे हो वो लिस्ट मैचेस का है। जाकिर हसन है 562, 11, 43, 51, अच्छा प्लेयर है, रन वगैरह बना सकता है। और उसके बाद में यहाँ से महमूदुल हसन जो है, जो कि नॉर्मली बॉलिंग भी डालता है, 11 रन 0 विकेट है, फिर 2 विकेट है, फिर यहाँ शतक मार दिया था, फिर 20 रन 0 विकेट। बॉलिंग से हालांकि उतने ज़्यादा विकेट नहीं लिया, रन थोड़े ज़्यादा एक्सपेक्ट आप इनसे कर सकते हो। बाकी यासिर अली है, ये एक्सपीरियंस है, 45, 96, 48 का स्कोर है, बाकी टाइम not out भी रहा है एंड यहाँ पर 13 और 28 का स्कोर भी है। आफिफ हुसैन इस मैच के लिए एक probable captain vice captain pick यहाँ से बनकर आता है, क्योंकि बैटिंग भी करेगा, बैटिंग भी करेगा और साथ साथ बॉलिंग भी करने वाला है, ठीक है। रिसेंट अगर आप देखते हो तो एक सेंचुरी भी शामिल है, 11 0 विकेट है और 33 है, 36 है, 60 और 24 का स्कोर आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर कहीं ना कहीं एक तरीके से मान सकते हो कि भाई सारे प्लेयर्स में ना यही है जो सबसे बढ़िया है, ठीक है, आफिफ हुसैन। इसलिए कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इसको जरूर ट्राई करना स्मॉल लीग की टीम में, ग्रैंड लीग में तो करना ही करना भाई। एंड बाकी यहाँ से मोहम्मद परवेज़ हसन है, रिकॉर्ड रन वगैरह इनके भी ठीक है। I think अगर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करना है, मतलब टॉप 4 में अगर बैटिंग आए तो परवेज़ हुसैन की तरफ से आपको रन्स देखने को मिल सकते हैं। फर्स्ट बैटिंग हुई तो 60-70 के आसपास। उसके अलावा यहाँ से शहादत हुसैन है, विकेट्स वगैरह शहादत हुसैन की तरफ से ठीक ठाक है, किसी में विकेट लिए है किसी में नहीं लिए है, ठीक बॉलर है, डिसेंट है, ऑफ ब्रेक बॉलर है, मिड कहीं ना कहीं मिड ओवर्स में बॉलिंग करेगा। उसके बाद में सैफ हसन है, 22 रन 1 विकेट, 53 रन 0 विकेट और 18 रन 1 विकेट, यहाँ पर 1 विकेट है, बाकी 2 मैच ये फ्लॉप भी रहे हैं। उसके बाद में मृत्युंजय चौधरी आते हैं, विकेट में भाई बहुत कंसिस्टेंट है बंदा, लेफ्ट आर्म पेस डालता है, नई बॉल के साथ में आपको मोस्टली बॉलिंग करता हुआ दिख जाएगा, तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट बनता है, टीम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बनने वाला है। उसके बाद में राकिबुल हसन है जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, विकेट वगैरह राकिबुल हसन की तरफ से भी अच्छे निकाले हुए हैं। उसके अलावा यहाँ से हसन मुराद है, ये भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। अब आपके पास में ना चॉइस बनेगी कि आप या तो राकिबुल हसन को रख लो या फिर आप हसन मुराद को रख लो। दोनों ही प्लेयर ने विकेट बहुत बढ़िया निकाले हैं, बट अगर हम ओवरऑल देखें तो आपको हसन मुराद की तरफ रिसेंट फॉर्म देखकर थोड़ा सा ज़्यादा भरोसा आएगा कि भाई बंदे ने हर एक मैच में 1 से 2 विकेट निकाले ही हुए हैं, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ से रिपन मंडल है, विकेट वगैरह इनके भी ठीक है, बट एक एक विकेट ज़्यादा है, कभी कभार थोड़े ज़्यादा भी निकाल दिए जैसे 3 और 4 विकेट, वरना नॉर्मली क्या है एक एक विकेट तो निकाले ही हुए हैं, ठीक है। तो ये कुछ है हमारे बांग्लादेश की तरफ से प्लेइंग 11। बेंच प्लेयर की बात करेंगे, पर देखो इधर से अगर इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात की तो जाकिर हसन, यासिर अली, आफिफ हुसैन आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है। मैं आज के लिए थोड़ा रिस्क ले रहा हूँ, जीएल में तो सीवीसी में करने वाला हूँ परवेज हुसैन को, स्मॉल लीग में भी ले सकते हो। एंड उसके बाद में आपके पास में यहाँ से मृत्युंजय चौधरी हुए, हसन मुराद हुए, ये आपके पास में कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट पिक ज़्यादा बनकर आता है। अब अगर बात की जाए इधर से मलेशिया की तरफ से प्लेइंग 11 की, बट एक चीज़ जो छूट गई है वो बता देता हूँ। बांग्लादेश की तरफ से आपको रिपन मंडल, हसन मुराद, उसके बाद राकिबुल हसन, मृत्युंजय चौधरी, Saif Hasan and then Shahadat Hussain, ये तो बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे, साथ साथ आफिफ हुसैन भी रहने वाला है। बट एक चीज़ यहाँ पर रह सकती है कि भाई हो सकता है राकिबुल हसन या रिपन मंडल में से आपको कोई एक खेलता हुआ दिखे, क्योंकि बांग्लादेश भी चाहेगी किसी एक इंपॉर्टेंट बैटर को ऐड करना, एक भाई बॉलर हटाकर, क्योंकि बॉलर ऑप्शन इनके पास में ऑलरेडी बहुत सारे हो गए। बाकी मैं आपको इनके बेंच प्लेयर की तरफ लेकर चलता हूँ, तो उसमें इनके पास में जाकिर अली है, हालांकि कुछ ज़्यादा खास परफॉर्मेंस पिछले 3-4 मैच में नहीं रहा है, बट उससे पहले जाकिर अली की तरफ से 63, 79, 31 और 27 की इनिंग्स आ चुकी है। रिशाद हुसैन है जो कि लेग ब्रेक बॉलर है, बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट तो नहीं है विकेट निकालने में। उसके बाद में सुमोन खान आते हैं, वही 4-4 विकेट निकाल रखे हैं, बाकी 2-2 विकेट भी अच्छे खासे देखने को मिल रहे हैं इनकी तरफ से। राइट आर्म पेस डालता है, अगर खेलता है तो मोस्ट प्रोबेबली नई बॉल के साथ में डालेगा, अगर टीम के कुछ प्लान्स में चेंज ना हो तो। और उसके बाद में नाहिद राणा है जो कि राइट आर्म मीडियम डालते हैं, पिछले 4 मैच में कुल मिलाकर 4 ही विकेट इन्होंने निकाल रखे हैं। अब आते हैं ज़रा यहाँ से मलेशिया की तरफ से जो प्लेइंग 11 रहने वाली है, ठीक है। मलेशिया की तरफ से क्या है, मलेशिया में सैयद अजीज़ है जिन्होंने भाई सेंचुरी भी मार चुके हैं, बट ध्यान रखना मलेशिया ने दोनों मैचेस अपने अच्छे जीते हैं और साथ ही साथ एक चीज़ इंपॉर्टेंट निकल कर आती है, दोनों ही मैचेस में कहीं ना कहीं जो सामने वाली टीम थी वो थोड़ी वीक थी, बट बांग्लादेश के केस में ऐसा नहीं रहेगा, बांग्लादेश इनसे थोड़ी ऊपर है, नहीं थोड़ी सी तो बेटर टीम निकल कर आती है। हालांकि हो सकता है कुछ भी, क्योंकि पाकिस्तान जैसी टीम को भी हांगकांग जैसी टीम ने एक बार को तो मुसीबतों में डाल दिया था, 5 विकेट 50 रन पर गिराकर, 54 था या 50 था। तो बांग्लादेश भी अगर हार जाती है तो उतना कोई इम्पॉसिबल टास्क नहीं है ये चीज़, ठीक है, मलेशिया के लिए, बट बांग्लादेश के जीतने के ओवरऑल अगर देखा जाए तो चांसेस थोड़े ज़्यादा है। बाकी सैयद अजीज़ है, अभी तक अच्छा किया इन्होंने, 126 39 बनाए। उसके बाद में जुबैदी जुल्फ़ की है, कुछ ज़्यादा खास अगर इनका अभी तक का रहा नहीं है और मैं ज़्यादा ध्यान दूंगा नहीं इनके ऊपर, बट सैयद अजीज़ बिल्कुल आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं। बैटिंग से कहीं ना कहीं ठीक किया हुआ है, 2 मैच फ्लॉप जरूर है, बट 65, 22, 39 और एक पिछले मैच में सेंचुरी। उसके बाद में वहाँ से मोहम्मद आमिर है जो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं और ज़बरदस्त कर रहे हैं, ठीक है, रिसेंट भी अच्छा है और पिछले 2 मैचेस भी इनके काफ़ी ज़्यादा सही है। नंबर 3 नंबर 4 पर आपको बैटिंग करते हुए दिख सकता है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट बनने वाला है। लेफ्ट हैंड बैटर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करता है। बाकी वीरनदीप सिंह है, ये भी आपको बैटिंग बॉलिंग करता हुआ दिखेगा। और 4 और 5 नंबर पर आकर, क्योंकि दो मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ 4 और 5, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर इनका कभी कभार जो है चेंज भी हो जाता है, इस वजह से, क्योंकि हो सकता है भाई ये ऊपर भेज दे, जैसे एक मैच ऐसा था जिसमें दुरुस्त को ऊपर भेज दिया गया था, ठीक है, इस वजह से। तो वीरनदीप सिंह है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करने वाला है, तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट बनता है। एज अ CVC के लिए भी आप बिल्कुल यहाँ से ट्राई करके चल सकते हो। उसके बाद में यहाँ से शारविन मुनियांदी है, कुछ ज़्यादा खास तो नहीं किया हुआ है, बट 1-2 मैच में विकेट ज़रूर है इनके नाम। इद्रुस रहते हैं जो कि नॉर्मली तो बॉलर है, बट बैटिंग में अगर आ जाती है तो भाई इद्रुस बैटिंग भी कर लेता है। बट एक चीज़ है यहाँ पर जो सबसे दिक्कत देने वाली रही है कि इद्रुस ने एक मैच में तो बॉलिंग की है, बट एक मैच में इन्होंने बॉलिंग यहाँ से नहीं डाली थी। उसके बाद में यहाँ से अहमद फैज़ है जो इनके कप्तान भी है, रन वगैरह भी है अहमद फैज़ के नाम, विकेट वगैरह भी देखने को आपको मिल जाती है। पिछले मैच में इन्होंने बॉलिंग कराई थी, 2 विकेट निकाले, उससे पिछले मैच में बॉलिंग इन्होंने नहीं डाली थी। विजय उन्नी है, लगातार विकेट निकालते हैं भाई साहब, बढ़िया तरीके से, ऑफ ब्रेक बॉलर है। उसके बाद में एनुल हफीज़ है, यहाँ से कुछ ज़्यादा खास किया नहीं हुआ है, हाँ, बट ये विकेट कीपर में जहाँ तक मैंने देखा शायद विकेट कीपर में मेंशन है, बट आपके लिए लेने के लिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं बनते, ठीक है। एक तो इनकी बैटिंग नीचे, ऊपर से स्कोर इतना ज़्यादा ज़बरदस्त कर रखा है कि लेने का मन ही नहीं कर रहा है। उसके बाद में यहाँ से अनवर रहमान है, 2 मैचेस खेले इन्होंने, 2 विकेट और 0 विकेट है। और फिर यहाँ से पवनदीप सिंह है, वीरनदीप सिंह का भाई, विकेट वगैरह काफ़ी इनके भी ठीक ठाक से देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ रहते हैं भाई मलेशिया की तरफ से जो प्लेइंग 11 है। अब इधर से अगर हम बात करें इनके बेंच प्लेयर की, आपको हकेल खैर देखने को मिलते हैं इनके बेंच में, जो कि राइट आर्म पेस डालते हैं, उतना कंसिस्टेंट नहीं है, बीच में 3 बार विकेट लेस भी है। बाकी उसके बाद में भी पिछले 4 मैच तो उनके काफ़ी ठीक है। एमन जकैन रिड्यूजा है जो कि लेफ्ट हैंड बैटर है, बट इनका रिकॉर्ड है नहीं, खेलेगा तो सीधा एक तरीके से मान के चलो कि डेब्यू ही करेगा। मोहम्मद अकरम है, left hand bat left arm pace है, इनका भी नहीं है। और शर्विन सुरेंद्रन जो है, जो कि राइट हैंड बैटिंग करते हैं, ऊपर एक बॉलर है, 23 रन बनाए हैं एक में और एक में 4 not out देखने को मिले हैं। तो ये तो जाते हैं हमारे भाई कुछ यहाँ से जो मलेशिया की तरफ से प्लेयर्स है। बॉलिंग कौन कौन करेगा, आपको पवनदीप सिंह, आपको अनवर रहमान, आपको यहाँ से विजय उन्नी, अहमद फैज़ और यहाँ से मोस्ट प्रोबेबली वीरनदीप सिंह, ठीक है। इद्रुस नहीं, इद्रुस के ऊपर मेरे को भरोसा नहीं, एक मैच में बॉलिंग कराते एक में नहीं कराते इद्रुस से, हालांकि बॉलर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये कुछ बॉलर्स यहाँ से रह सकता है, इंक्लूडिंग मोहम्मद आमिर भी थोड़े कम ओवर डाल सकता है, बट डाल जरूर सकता है। बाकी 2 मैचेस खेले यहाँ से मलेशिया की टीम ने, उन्होंने दोनों जीते हैं। बांग्लादेश पहला मैच खेल रहे हैं अपना इस ग्राउंड पर, और उन दोनों मैचेस में हुआ क्या है, क्या कहानी रही है, वो भी आपको बता देता हूँ। 2 अक्टूबर को मैच हुआ था, मलेशिया ने यहाँ से 268 बनाए, थाईलैंड को 74 पर रोका। अजीज़ के उस मैच में 126 थे, जुल्किफल ऐसा कुछ नाम है इसका, 31 बनाए थे, मोहम्मद आमिर ने बनाए 25 और यहाँ से वीरनदीप ने बनाए थे 30 रन, 12 बॉल में not out रहा था। उन्नी की तरफ से 2 विकेट, 2 वीरनदीप, 2 1 आमिर और 2 यहाँ से विकेट निकाले थे अहमद फैज़ ने। और 28 सितंबर को जो मैच हुआ, मलेशिया ने 160 बनाए और यहाँ से सिंगापुर को इन्होंने 87 पर रोल आउट कर दिया था, जिस मैच में अजीज़ के 39 थे, वीरनदीप के देखो वापस से 44 थे, आमिर ने भी उस मैच में 23 बनाए थे। बाकी विकेट्स की बात करें तो पवनदीप सिंह के 2 विकेट, उन्नी का 1 विकेट, अनवर रहमान के 2 और आमिर के आपको यहाँ से 2 विकेट देखने को मिले थे उस मैच में। बाकी आपको मैं ओवर्स और बता देता हूँ, जरा स्क्रीनशॉट पर ध्यान देना। देखो बॉलिंग में क्या रहा है, पहला मैच जो हुआ सिंगापुर के अगेंस्ट में, ठीक है, उस मैच में इन्होंने 5 प्रॉपर बॉलर यूज किए, पवनदीप, विजय उन्नी, वीरनदीप, अनवर रहमान, मोहम्मद आमिर। और इसमें आप देखोगे कि एक तो इद्रुस का नाम यहाँ से नहीं है, ठीक है, इद्रुस ने उस मैच में बॉलिंग नहीं कराई। अगला मैच जो रहा उसमें अगर देखा जाए तो भाई सब 6 बॉलर यूज कर दिए, पवनदीप, उन्नी, वीरनदीप, उसके बाद मोहम्मद आमिर है, अहमद फैज़ और इद्रुस को भी ये ले आए, ठीक है। इस मैच में क्या हुआ कि इन्होंने अनवर रहमान से बॉलिंग नहीं कराई, जो कि उससे पिछले मैच में कराई थी, जिसमें उसने 2 विकेट भी निकाले थे 13 रन देकर, बट अगले मैच में नहीं कराई बॉलिंग, ठीक है। अहमद फैज़ भाई साहब खुद बॉलिंग करने आ गए उस मैच में एंड इद्रुस को भी 2 ओवर करा दिया। अब पवनदीप सिंह तो देखो शुरुआत में डालता ही डालता है, अब उसके साथ में नई बॉल में क्या है कि या तो इद्रुस आपको डालता हुआ दिखेगा या फिर आपको विजय उन्नी डालता हुआ दिख जाएगा। ये बॉलिंग थी थाईलैंड के अगेंस्ट में, सिंगापुर के अगेंस्ट में। बाकी स्कोर कार्ड अगर आप पिछले मैच के देखोगे तो कहीं भी मिल जाएगा, कुछ ज़्यादा अलग चीज़ नहीं दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है। बोलो भाई ये थोड़ी देखना है तुम्हारे वीडियो, ये सिर्फ एक मैंने आपको समझाने के लिए दिखाया, बाकी ये स्कोर कार्ड है, ये कहीं भी देख लोगे आप। और उसके अलावा अगर बात की जाए यहाँ से अपनी टीम की, टीम में देखो मैंने अजीज़ को रखा है, बाकी यासिर अली है, आफिफ हुसैन है, हसन जोए को मैं पिक कर रहा हूँ, बाकी जुल्फिकल है, सॉरी जुल्किफल है, ऐसा ही कुछ नाम है इसका, छोड़ो कैसा भी है। बाकी वीरनदीप सिंह, आमिर है, उसके बाद में मैंने मृत्युंजय चौधरी को रखा है, हसन मुराद को रखा है, और यहाँ से कोई और अच्छा ऑप्शन नहीं था तो फिर हम रकीबुल हसन के साथ में ही चले गए। बाकी मैंने यहाँ से रखा है पवनदीप सिंह को, जो कंफर्म बॉलिंग करेगा, वो भी नई बॉल के साथ में। कैप्टन वाइस कैप्टन, कैप्टन कर रहा हूँ मैं आफिफ हुसैन को, वाइस कैप्टन में गया हूँ यहाँ से वीरनदीप सिंह के साथ में। बाकी कैप्टन के लिए थोड़ा रिस्क लेना हो तो यासिर अली चौधरी भी आपके लिए काफ़ी ठीक ऑप्शन यहाँ से बन जाता है। ठीक है, ये तो हो गई आज के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।